मैं हूं साथ
मैं मोहम्मद अशरफ।
मैं रहमतुल्लाह।
मैं मोहम्मद।
आप देख रहे हैं आपका और हमारा अपना रिएक्शन यूट्यूब चैनल। वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक शेयर जरूर कर दें। तो चलते हैं आज की वीडियो की वीडियो का टाइटल है, मेरे साथ वीडियो है How PM Modi Is Ready To Fight With Pakistan and China। तो देखते हैं पहले वीडियो क्या, वीडियो में फिर देते हैं इस पर रिएक्शन।
लेकिन वो चाइना का नेबर है, वो चाइना का पड़ोसी है। और अगर भारत का वहां पे रुतबा बढ़ता है चाइना के अंदर तो चाइना का गला सूखेगा। क्या जब 1971 में ये पाकिस्तान से अलग हो गए तो क्या किसी ने भी ये बोला कि नहीं हम वापस हिंदुस्तान से मिलना चाहते हैं? नहीं बोला ना, क्योंकि जो टू नेशन थ्योरी है वो बांग्लादेश में भी उतनी ही जिंदा है आज की तारीख में जितनी पाकिस्तान में जिंदा है। पाकिस्तान के टुकड़े पक्का 110% होंगे। इट्स नॉट कि होंगे कि नहीं होंगे, तो क्वेश्चन इज कब होंगे। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं द चाणक्य डायलॉग्स। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों आपको पता है कुछ दिन पहले मालदीव्स में जो प्रोसिक्यूटर जनरल थे उनके ऊपर हो गया हमला। हमला हो गया, हथौड़े हथौड़े से मारा, पता नहीं क्या करा उसको, वो हॉस्पिटलाइज हो गया, कंधा वंधा उसका तोड़ दिया। तो ये एक अटैक था पॉलिटिकली मोटिवेटेड कि भाई जो आप प्रो इंडिया प्रो इंडिया कर रहे हो ना कि भारत हमारा दोस्त है, भारत हमारा दोस्त है, ये ज्यादा मत बोलना वरना जान से मार देंगे। ठीक है दोस्तों, इब्राहिम सोले ने यह बोला है कि पॉलिटिकल अटैक्स इस किस्म के वायलेंस, पॉलिटिकल वायलेंस किसी भी डेमोक्रेटिक सोसाइटी के अंदर उसकी कोई जगह नहीं है। अच्छा, मैं थोड़ा सा क्या पॉलिटिक्स चल रही है मैं आपको बताता हूं। थोड़े थोड़े मैंने पीसेस में तो आपको समझाया, अब एक विस्तार से आपको एक समझाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों ऐसा है कि जब से मालदीव्स आज़ाद हुआ है, मालदीव्स भारत के बड़ा क्लोज रहा है और भारत ने आपको पता है हर तरीके से मदद करी है। हर साल भारत के बजट में कई सौ करोड़, पता नहीं कितने रुपए, अब मैं डिटेल्स भी हैं मेरे पास, रिसर्च कर रखी है रिसर्च वालों ने, कि हर साल भारत मालदीव्स को पैसे देता है। ये वन ऑफ नहीं, हर साल पैसे देता है मालदीव्स को, हर साल, every single year India gives money to the Maldives. और काफी समय से मालदीव्स की मदद करता आ रहा है। बीच में आता है चाइना। जो चाइना बीच में आता है, चाइना यह सोचता है कि यार ठीक है, भारत का जो रसूख यहां पे है वो बढ़ रहा है, हमें मालदीव्स में पहुंचना होगा। लेकिन क्यों, कारण क्या है, मालदीव्स क्यों इतना स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है चाइना के लिए? और ये जो मालदीव्स के अंदर ये मार पीट जूता लात चल रही है, ये चाइना ने करवाई है, लेकिन करवाई क्यों है? ऐसा क्या है मालदीव्स में ऐसे भैया कौन से हीरे जवाहरात जड़े हुए हैं उसमें? कितना परेशान हो गया चाइना। देखिए दोस्तों, अगर आप नक्शा देखेंगे और आप ये देखेंगे कि मालदीव्स है कहां पे, भारत का पूरा पूरा वेस्टर्न सी बोर्ड मालदीव्स से ऊपर दिखता है।
ये जो जहाज आ रहा है जिसको चाइनीज कह रहे हैं सर्वे वेसल, ये आ क्यों रहा है, इसका कारण क्या है आने का, इसकी मंशा क्या है वहां पे? ये बेसिकली एक स्पाई वेसल है, इसके अंदर लेटेस्ट रेडार्स हैं, सैटेलाइट से इसकी अपलिंक है, हर किस्म की टेक्नोलॉजी इसमें है कि आप पता लगाइए इस पूरे एरिया में, इस पूरे रेंज में ये पता लगाइए साहब कि भारत के नेवी के जहाज कहां पे हैं, एयरफोर्स के प्लेन कहां से फ्लाई करते हैं, उनकी पनडुब्बियां कहां कहां जाती हैं, कहां कहां पेट्रोलिंग करती हैं। एक एक चीज के ऊपर स्पाइंग मालदीव से बढ़िया जगह नहीं हो सकती स्ट्रेटेजिकली। दूसरी, भारत के बिल्कुल बगल में, क्योंकि भारत का ये नियर नेबर है, आप सोचिए आप जब भी जाएंगे, चाहे उसके पॉलिटिकल डिफरेंसेस ताइवान के साथ, मैं चीन की बात कर रहा हूं, चीन और ताइवान के जो भी पॉलिटिकल डिफरेंसेस हों, वन चाइना पॉलिसी हो कि एक्चुअली चीनी ये बोलें कि नहीं साहब ताइवान तो हमारा हिस्सा है और ताइवान बोले कि नहीं हम तुम्हारे हिस्से कोई नहीं, हम आज़ाद देश हैं, जो भी है, जो भी है, लेकिन वो चाइना का नेबर है, वो चाइना का पड़ोसी है। और अगर भारत का वहां पे रुतबा बढ़ता है चाइना के अंदर, तो चाइना का गला सूखेगा। ये फैक्ट है। उस वही चीज, वही गेम चाइना भारत के साथ खेलना चाह रहा है कि बिल्कुल भारत का नियर नेबर है, अगर इमीडिएट नेबर नहीं है तो भैया नियर नेबर तो है ही। और यहां पे इंडियन नेवी की पूरी धाक है, तो चाइना अगर यहां पे बैठ जाएगा तो यहां से इंडिया को थ्रेटन कर सकता है। आप सिर्फ समुद्र में खड़े होकर थ्रेटन नहीं कर सकते ना, आपको लैंड बेस चाहिए जहां से आप अपने ऑपरेशंस लॉन्च करेंगे। चाइना उस चीज की तैयारी कर रहा है। और तीसरी चीज, जो ट्रेड रूट आते हैं, ये मैंने पहले भी समझाया था दोस्तों, जो ट्रेड के रूट आते हैं जहां से आता है चाइना का, अगर आप मैप देखेंगे तो चाइना का ईस्टर्न पार्ट है, यानी कि पूर्वी पार्ट है चाइना का। पूर्वी पार्ट दोस्तों वो है जहां पे चाइना की मैक्सिमम पॉपुलेशन है। जो चाइना का पश्चिमी पार्ट है वहां पे पॉपुलेशन बहुत कम है। मैं ये नहीं कह रहा कि लोग वहां पे नहीं रहते, मैं ऐसा नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि वहां की पॉपुलेशन काफी कम है। जो चाइना का बिजनेस है, चाइना की इकोनॉमी है, ज्यादातर ईस्टर्न पूर्वी तरफ से पूरी चाइना की चलती है। वहीं पे उनके पोर्ट्स हैं, क्योंकि बाकी एरिया तो इनके लैंडलॉक्ड हैं, यहां पे इनके पोर्ट्स हैं, यानी कि पूर्वी तरफ। और इधर से सारे के सारे जहाज आते हैं। कहां से आते हैं? पूरा ये इंडोनेशिया और ये सब एशिया नीचे, हम जो कहते हैं ना मलाका स्ट्रेट्स, मलाका चोक की बात करते हैं, इंडियन नेवी वालों से बैठ के बात करोगे, they will talk about the Malacca choke, किस तरीके से वहां पे चोक कर देना है, चाइनीज का गला पकड़ के वहीं पे दबाओ, ये ज्यादा चूं चूं कर रहे हैं वहीं पे ठोको। तो आप कभी बात करना है इन लोगों से, तब आपको पता लगेगा। मैं किसी दिन बैठ के आपको मलाका चोक इत्मीनान से समझाऊंगा। अब मैटर ये है कि वहां से जब इनके जहाज आएंगे तो कहां से आएंगे? फिर श्रीलंका से ऐसे घूम के जाना पड़ेगा। और श्रीलंका से जैसे ही आप घूमते हैं, सामने कौन सा देश पड़ता है? This one.
मालदीव्स। ठीक है दोस्तों, तो यहां पे ये गेम चल रहा है मालदीव्स में कि मालदीव्स को कंट्रोल कौन करेगा। और जैसे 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 मोहम्मद मुइजू की कुर्सी गिरने वाली, ऐसा लग रहा है कि इंपीचमेंट हो रही है, ऐसा लग रहा है कि इतने सीट मिल गई, ऐसा लग रहा है कि इतने वोट मिल गए, अब ये लोग सब मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी को ले लो या डेमोक्रेट्स को ले लो, किसी को भी ले लो, जैसे जैसे पता लग रहा है ना कि मोमेंटम बिल्डअप हो रहा है इसको निपटाने का, वैसी वैसी चाइना ये सब पंगे खड़े कर रहा है सबके, इसको मारो, इसको पीटो, इसको धमकी के फोन। और बीच में चाइना ने एक और गिरी हरकत कर दी, मालदीवियन सोशल मीडिया पे ये चीज वायरल कर दी कि साहब मालदीव्स का एक जहाज था, उसको इंडियन नेवी ने अटैक कर दिया। क्यों कर दिया? इंडियन नेवी क्या चाह, अब इंडियन नेवी मालदीव से लड़ेगी, ये इंडियन नेवी का हाल हो गए क्या हमारे, क्या मालदीव से लड़ेंगे? और क्यों लड़ेंगे यार? हम तो कहते हैं तुम्हारा प्रेसिडेंट पागल है और तुम्हारे चार पांच मंत्री पागल हैं, बाकी तो मालदीव दोस्त है हमारा। मालदीव्स का इतना पुराना रिश्ता हम कैसे तोड़ दें क्योंकि एक पागल का बच्चा वहां बन गया president? No, sorry, absolutely not. One mad man becoming the president of a country does not mean that we say that we have no uh, respect for that country or we have no relationship with that country. We love Maldives, we love the people of Maldives. इस पागल के बच्चे को हटाओ, इसकी जितनी भी कैबिनेट है उसको निकालो, we are friends, कहानी खत्म। हमारी दुश्मनी थोड़ा ना मालदीव्स के साथ। अब ये कह रहे हैं, बिल्कुल सोशल मीडिया पे ये बात चल रही है कि भारत ने कर दिया, भारत ने कर दिया, भारत ने कर दिया। और ये सब चीजें मैं आपको बता रहा हूं, इसका मास्टर है चीन, मिस इन्फॉर्मेशन और डिसइन्फॉर्मेशन का। ये कर क्या रहा है चाइना, मैं आपको बताता हूं दोस्तों। दो तीन देश हैं जहां पे चाइना ने ये चीज ट्राई करी है, ठीक है। अब मैं जाता हूं बांग्लादेश, एक मिनट के लिए मालदीव्स को छोड़ो और आप बिल्कुल ऊपर चलो ऐसे Bangladesh, let's go up to Bangladesh. आपको पता है बांग्लादेश में जो आज की सरकार है वो प्रो इंडिया सरकार है, शेख हसीना की जो सरकार है। Sheikh Hasina is the daughter of you know Bangabandhu, है ना, तो उनकी वो डॉटर है। एंड uh, शेख मुजीबुर रहमान ने अपनी जान दी थी, उसकी खुद की फौज ने उसको मार दिया था, उसने जान दे दी अपने देश के लिए। और ये सब जितना भी मैटर हुआ है ना, now the Bangladesh government is very close to the Indian government, the Indian government is very close to the Bangladesh government. लेकिन हुआ क्या है, बांग्लादेश के अंदर radical Islamist elements led by Jamaat Islami ये वही मुहिम कर रहे हैं वहां पे आज की तारीख में जो मालदीव्स में हो चुकी है, इंडिया आउट। वो इंडिया इन कब है यार, जो इंडिया आउट, इंडिया इन तो होना चाहिए, आउट होना। भाई मैं, आप मुझसे कह रहे हैं कि आप मेरे घर से निकल जाओ, मैं आपसे कह रहा हूं भाई मैं तो अपने खुद के घर में बैठा हूं, मैं तुम्हारे घर में गया नहीं, मैं आउट कैसे हो जाऊंगा? लेकिन आपने इंडिया आउट, इंडिया आउट। ऐसा होता है, मैं आपको बताता हूं, कुछ कुछ समाज होते हैं, कुछ कुछ सोसाइटीज होती हैं जहां पे दिमाग की कुछ कमी होती है। अब मैं आपको बताता हूं काम कैसे करती है।
ये दिमाग की कमी ये कहती है कि आप कभी भी देखना पाकिस्तानी यूट्यूबर्स, अब दो मिनट के लिए पाकिस्तान चलते हैं दोस्तों, मेरे साथ आप दो मिनट के लिए बने रहिएगा, पाकिस्तान चलते हैं, फिर मैं आपको समझाऊंगा स्टोरी क्या है। आपने पाकिस्तान कई यूट्यूबर ना इंटरव्यू करते हैं, सड़क पर चल रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, और ज़्यादातर भारत टॉपिक होता है उनका। तो उसमें आप एक चीज़ देखिएगा, पाकिस्तानियों का जवाब है कि हमारा जो टैलेंट है, हमारी जो काबिलियत है वो भारत से कहीं ज़्यादा है, लेकिन हमारे साथ कोई ना कोई गेम कर देता है यार। आप समझ रहे हैं? माइंडसेट, दिमाग, यानी कि हम में तो बहुत काबिलियत है, हम में बहुत काबिलियत है भाई, हम जैसा टैलेंटेड कोई नहीं है, हम जैसा जिसको कहते हैं कि बहादुर कोई नहीं है, हम जैसा कोई नहीं है, मतलब कि अल्टीमेट है हम लोग, लेकिन हमारे साथ साजिश हो गई यार। अब हम भोले इतने हैं, हम मासूम इतने हैं, हमारे चेहरे देखो, हमारे चेहरे से मासूमियत टपकती है यार, इतने शरीफ, इतने भोले लोग, हमारे साथ गेम हो गया। वरना इंडिया क्या है हमारे सामने, इंडिया क्या बेचता है हमारे सामने, यों यों इंडिया को गायब कर देते हैं हम। ये सारे पाकिस्तानी मानते हैं, इनके दिल में है कि हम इतने टैलेंटेड, अभी कर कुछ नहीं पाए उस टैलेंट का जो सपोजिटली इनके दिल में है, मुझे नहीं पता, बट कहते हैं। उसी प्रकार से वही गेम बांग्लादेश के अंदर साइकोलॉजिकल गेम खेला जा रहा है, और वो साइकोलॉजिकल गेम मालदीव्स में खेला जा रहा है। बांग्लादेश, पाकिस्तान, मालदीव्स, मैं आपको बताता हूं, देखिए तीनों एक तो इस्लामिक कंट्रीज हैं, आप इनका गेम समझिए। और ये जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं ये तीनों देशों में चलती हैं। बांग्लादेश की मैं बात कर रहा था, बांग्लादेश, इंडिया हमारे देश में बहुत इंटरफेयर कर रहा है, ये एक बांग्लादेशी सोशल मीडिया पर बड़ा चलता है कि इंडिया हमारे देश में बड़ा इंटरफेयर कर रहा है। अब किसी से पूछ लो कि भाई कैसे इंटरफेयर कर रहा है, इंडिया ने क्या कर दिया, नहीं कर रहा है, ये जो शेख हसीना है वो तो इंडिया के बल पे यहाँ के प्रधानमंत्री, शेख हसीना प्रधानमंत्री इंडिया के बल पे, इंडिया का इंडिया का इतना हो गया जो कहते हैं कि ताकत भारत की, भारत की इतनी ताकत हो गई कि किसी और कंट्री की जो कि सॉवरेन कंट्री है, जो कि सॉवरेन कंट्री है, उसका प्रधानमंत्री जब मन चाहे फड़का दे, किसी और को बना दे। मतलब is this what people are saying? But yes, this is exactly what people are saying. और कर कौन रहा है वहां पे, आपको पता है कर कौन रहा है वहां पे? कर रही है सब जमात इस्लामी। वही जमात इस्लामी जो जब ईस्ट पाकिस्तान था बांग्लादेश, वही जमात इस्लामी जिसने बंगाली इंटेलेक्चुअल मरवाए थे ऑपरेशन सर्चलाइट के तहत, यही जमात इस्लामी के लोग थे जो बताते थे कि उस घर में बंगाली प्रोफेसर रह रहा है, ये आज़ादी की बात कर रहा है, उसको मारो, उसकी बेटी का रेप करो। ये जमात इस्लामी वालों ने करा है। आपको मेरी बात अच्छी लगे या बुरी, बट फ्रेंड्स यही जमात इस्लामी का रोल था। Jamaat Islami is a pro Pakistani element inside Bangladesh. एक और चीज, हां, बांग्लादेश पाकिस्तान से इकोनॉमिकली अच्छा काम कर रहा है। ये जो मैं आपको बातें बोल रहा हूं ना, ये बड़ी मतलब जिसको कहते हैं बैलेंस वाली बातें हैं दोस्तों, इसमें कोई राइट और रॉन्ग नहीं है कि आपका देश दोस्त है या दुश्मन है, ऐसा नहीं है।
शेख हसीना ने रोक के रखा है लोगों को, कुछ रेडिकल एलिमेंट्स को। जब बांग्लादेश आजाद हुआ, आपको पता है सबसे ज्यादा जो मुहिम चली थी पाकिस्तान बनने की वो कहां से चली थी? सबसे ज्यादा जो आवाजें उठी थी वो पाकिस्तान बनेगा, ये कहां से आवाजें उठी थी? या that one, जिस इलाके को आज आप बांग्लादेश कहते हैं वहां से मैक्सिमम आवाजें उठी थी, मैक्सिमम आवाजें उठी थी। They led the partition of Pakistan. दूसरी चीज, क्या जब 1971 में ये पाकिस्तान से अलग हो गए तो क्या किसी ने भी ये बोला कि नहीं हम वापस हिंदुस्तान से मिलना चाहते हैं? नो, नहीं बोला ना, नहीं बोला। क्योंकि जो टू नेशन थ्योरी है वो बांग्लादेश में भी उतनी ही जिंदा है आज की तारीख में जितनी पाकिस्तान में जिंदा है। और उसी टू नेशन थ्योरी को लेकर और उसी हिंदू हेट्रेड को लेकर जमात इस्लामी जो है शेख हसीना की सरकार को पिन करते रहते हैं कि इंडिया इंटरफेयर कर रहा है, हिंदू इंटर, इंडिया ने क्या इंटरफेरेंस कर दिया यार? और तुम अपने मुल्क को इतना मजबूत बनाओ कि कोई इंटरफेयर ना कर पाए। भारत कैसे इंटरफेयर कर लेगा कहीं पे? भारत क्या कर, बांग्लादेश इतना बड़ा है, करोड़ों की उसकी आबादी है, बिलांद भर का मालदीव्स है। अगर कल मालदीव्स ये बोल ही देता है कि भाई आपकी फौजों को यहां से निकालो, हमें नहीं चाहिए, अगर अड़ जाता है तो भारत देर सवेर तो निकाल ही देगा वहां से फौज अपनी। हम थोड़ा ना गुंडागर्दी करके किसी को, हम चाइनीज थोड़ा ना है कि आपके घर में जबरदस्ती घुस गए। भाई आपको नहीं पसंद है बता दो, हम चले जाते हैं यार। It's not the case with us, we are respectable people. खानदानी लोग ऐसे नहीं होते यार। जब when you come to know you are not welcome, you leave यार। सिंपल सी बात है। That is the graceful thing to do. India will always do that. Chinese हैं, उनमें ग्रेस नहीं है, चाइनीज अड़ जाएंगे वहां पे। अच्छा, जो पाकिस्तान में हुआ वो मैंने आपको समझा दिया दोस्तों। फिर मैंने आपको बताया बांग्लादेश में जो जमात इस्लामी, उसी टाइप की चीजें चल रही हैं आपकी मालदीव्स के अंदर। रेडिकल इस्लामिस्ट टिंज सोसाइटी में आ रहा है। ये मैं आपको पहले बता चुका हूं कि अगर आप पर कैपिटा की बात करेंगे, if you talk per capita यानी कि पर हंड्रेड, दुनिया में सबसे ज्यादा इस्लामिक स्टेट के लिए जिहादी मालदीव्स ने भेजे हैं। ठीक है, पर कैपिटा की बात कर रहा हूं मैं, मैक्सिमम नहीं बोल रहा कि सबसे ज्यादा मालदीव से गए, मैं वो नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं रेशियो की बात कर रहा हूं मैं, पर कैपिटा सौ में से कितना, अगर आप एक सेक्शन लेते हैं कोई भी सौ का, आप एक सैंपल साइज लेते हैं और आप कहते हैं कि जी सौ का, अब बताओ कितने लोग गए इसमें से सौ में, तो मैक्सिमम दुनिया में मालदीव से गए हैं जिहाद लड़ने के लिए। यानी कि अच्छा, मालदीव की पॉपुलेशन बड़ी कम है, जाहिर सी बात है। तो दोस्तों वहां पे ये इशू हो गया है कि ये जो रेडिकल माइंडसेट है इसको भी चाइना इस्तेमाल कर रहा है। चाइना कहता है कि देखो, चाइना का सिंपल सा फंडा है, हम तो अल्लाह को मानते ही नहीं, ना हम भगवान को मानते, ना हम जीसस को, हम तो किसी को मानते नहीं, हम तो एथीस्ट हैं, हम तो कम्युनिस्ट हैं, हम तो पैसे की बात करते हैं और हम आपसे मजहब की बात कर ही नहीं रहे, हम तो धंधे की बात कर रहे हैं, पैसा आपको भी चाहिए हमें भी चाहिए, कहानी खत्म। चाइना इस तरीके से अपने आप को प्रोजेक्ट करता है। भारत को लेके भारत को लेके जब बातें शुरू हुई, मैं आपको बताता हूं, तो मालदीव से जो रेडिकल इस्लामिस्ट एलिमेंट है मालदीव्स के अंदर, राइट, इन्होंने राम मंदिर की भी बात करी है, इन्होंने बाबरी मस्जिद की भी बात करी है, ये जिहाद की भी बात करते हैं। तो आप एक कॉमनैलिटी समझिए पाकिस्तान से बांग्लादेश और मालदीव्स, ठीक है, ये पूरा सत्ता बनता है ऐसे सेवन, पाकिस्तान, बांग्लादेश, मालदीव्स, जैसे सेवन बनता है ना इंग्लिश का, ये सेवन है भाई। ये जो सेवन वाला मामला है ये आपको समझना पड़ेगा, इसमें रेडिकल इस्लाम का क्या रोल है, इस्लामिक स्टेट का क्या रोल है, अलकायदा का क्या रोल है, और ये चाइना भली भांति परिचित है इस चीज़ से। तो दोस्तों ये सारा का सारा गेम वहां पे चल रहा है, राइट, और एक मुहिम चलाई जा रही है सोशल मीडिया पे लोगों को भड़काने की। पहले इन्होंने मुहिम चलाई थी India out, India out, India out, यही मोहम्मद मुइज़ू जो अभी प्रेसिडेंट बन रखा है, टी शर्ट वी शर्ट पहन के टूलता था। अब इन्होंने क्या मुहिम चलाई है कि भारत हमारे खिलाफ काम कर रहा है, हमारी नाव पे, हमारे एक एक शिप पे, नेवी के शिप पे भारत ने, यार देखो ना, मैं मालदीव्स वालों को एक बात समझा रहा हूं, वी आर फ्रेंड्स भाई, हमने आपके ऊपर कोई अटैक नहीं करा, आप मानो। अगर भारत को अटैक करना पड़ता तो एक इन्फेंट्री ब्रिगेड काफी है मालदीव्स को टेक ओवर करने के लिए, किसी का बाप कुछ नहीं कर सकता। All you need to do is send one infantry brigade and that is the end of Maldives. हाँ ठीक है, बाद में यूएन आ जाएगा और देश आ जाएंगे, चूंचू पुपू होगी, लेकिन fact of the matter is ये इतना आसान है भारत के लिए। बट कभी हमने करा है ऐसा? कभी हमने किसी भी देश के लिए करा है यार, किसी भी देश के साथ करा हो? Never, we have never done it. तो फिर ये कहना, ये सोशल मीडिया पे चाइना के बिहेस्ट पे ये लोग फैला रहे हैं, चाइना के बिहेस्ट पे। आप मानिए जिस तरीके से मालदीव्स ने पूरे इस चीज को घुमाया है ना दोस्तों, कि नाव में मार दिया, ये मार दिया, बाद में उनके लोग कहते हैं नहीं इंडिया तो था ही नहीं, हमें तो इंडियन मिला ही नहीं था। लेकिन आप आप बाद में प्रूफ देते रहो ना, आप प्रूफ देते रहो, कोई मान रहा आपकी बात? आप देते रहो प्रूफ, आप दस साल प्रूफ दे दो, जिसने मन में धारणा बना ली बना ली। और ये चाइना जानता है, सब चाइना करवा रहा है। दोस्तों बजट था कल, और बजट में यह पता लगा है कि पिछले साल भारत ने 400 करोड़ रुपए मालदीव्स को दिए थे, बजट बजटरी के 400 करोड़, लेकिन भारत ने टोटल खर्च करे 770 करोड़ मालदीव्स पे। समझिए, भारत ने अलॉटमेंट जो करा था, मैं कह रहा था ना हर साल भारत पैसे देता है, 400 करोड़ मालदीव्स को दिए, लेकिन भारत ने खर्च करे 770, 770 करोड़ भारत ने 2023 में मालदीव्स पे खर्च करे। 2024 में ये डेवलपमेंटल असिस्टेंस जो है 50% बढ़ा दिया गया, यानी कि 400 करोड़ से 600 करोड़ कर दिया भारत ने।
भारत आज भी मालदीव्स को सपोर्ट कर रहा है क्योंकि भारत को पता है कि एक पागल का बच्चा बन गया है वहां का राष्ट्रपति, लेकिन fact of the matter is बाकी लोग अच्छे हैं यार, बाकी लोग खराब नहीं हैं। हाँ, वहां पे रेडिकल इस्लामिस्ट एलिमेंट हैं, वहां पे कुछ पार्टीज हैं जो गंद मचा रही हैं, लेकिन largely the Maldivians are good people, largely, and we must support the people of Maldives, and we have always supported the people of Maldives, and we will continue supporting the people of Maldives. 400 crore से 600 करोड़ इसका कर दिया है। और ये जो डेवलपमेंटल असिस्टेंस है, ये ग्रांट इन एड है, लाइन ऑफ क्रेडिट है, कैपेसिटी बिल्डिंग है, टेक्निकल असिस्टेंस है, काफी चीजों में ये पैसा दिया जाता है मालदीव्स को और ये हर साल दिया जाता है। भारत के बजट का एक हिस्सा होता है मालदीव्स के लिए कि भाई हम एक हिस्सा मालदीव्स को देंगे, ठीक है जी। और इसके अलावा निर्मला सीतारमन जी का एक बहुत बड़ा बयान आया है दोस्तों, मैं पढ़ के बताता हूं आपको बयान, ये सामने कागज पड़ा है मेरे। Lakshadweep will get undivided attention from government to improve its tourist infrastructure. अब सरकार ने बोल दिया है कि जनाब लक्षद्वीप के लिए एक अलग बजट है और 2024 से काम हो गया शुरू। लक्षद्वीप पे एक बजट सरकार ने बना दिया, वहां पे मंत्री को बोल दिया कि ये आपका पैसा है, आप जाओ लक्षद्वीप को चमका दो। अच्छा, काफी लोग लक्षद्वीप के लिए बोल रहे हैं कि नहीं वहां का जो इकोलॉजी है वो ठीक नहीं है और ये नहीं है वो नहीं है, उसमें ये दिक्कत हो जाएगी। Of course we'll keep in mind all those things यार, तो इतना नेगेटिव होने की जरूरत नहीं है, हर चीज में कीड़े निकालने की आवश्यकता आप लोगों को नहीं है। जो हो रहा है ठीक हो रहा है, जो हुआ वो भी ठीक था, जो आगे होगा वो भी ठीक होगा दोस्तों। अब दोस्तों आते हैं क्वेश्चन एंड आंसर्स पर। पहला सवाल है दोस्तों ये I am the आशीष, ठीक है जी। अच्छा, ये कहते हैं कि बालाकोट स्ट्राइक 2019 में हुई, लेकिन विकिपीडिया का पेज ये कहता है कि सैटेलाइट इमेजरी जो है, जो सैटेलाइट इमेजेस हैं वो कुछ प्रूव ही नहीं करती। और इनका यह भी कहना है कि सरकार, जो विकिपीडिया पेज है उसमें कहना है कि सरकार ने जानबूझ के ऐसा कर दिया आ, अगले इलेक्शन के पहले कि इलेक्शन जीत जाए। फिर बोला कि ये विकिपीडिया का पेज ये कहता है कि पाकिस्तानी फाइटर एयरक्राफ्ट ने इंडियन फाइटर को नीचे गिरा दिया था, वो अभिनंदन वाला जहाज, लेकिन जो पाकिस्तानी एफ सिक्सटीन गिराया उसके बा, उसके बारे में कोई उस विकिपीडिया पेज में जानकारी नहीं है। मैं बड़ा इरिटेटेड और फ्रस्ट्रेटेड हूं, बताइए आपको क्या लगता है, what do you think. देखिए आशीष जी, जय हिंद। पहले तो अब मैं आपको एक बात बताता हूं, विकिपीडिया जो है ना, विकिपीडिया पे कब से आप भरोसा करने लगे? कोई पढ़ा लिखा बंदा विकिपीडिया से पढ़ कर, विकिपीडिया में देखिए, विकिपीडिया में you can edit, जिसको एडिटिंग राइट्स होती हैं वो विकिपीडिया में एडिट कर सकता है। आज की तारीख में मेरा विकिपीडिया का पेज क्यों नहीं है? मेरा था पहले एक जमाने में, there was a Wikipedia page in the name of Gaurav Arya. अब क्या हुआ कि जो दुश्मन थे, खासतौर से पाकिस्तानी, वो जिनके पास एडिटिंग राइट्स थी वो मेरे बारे में कई उल्टी सीधी बातें, फिर जिसने बनाया होगा मेरा विकिपीडिया पेज पता नहीं उसी ने गायब कर दिया वो पेज, क्या हुआ उसका मुझे नहीं पता, लेकिन दुनिया भर की चीजें। कोई कह रहा है कि जबकि मैं ऑन रिकॉर्ड बोल चुका हूं, 1999 I left the army, 1999, कोई कहीं डाल रहा है कि गौरव आर्या ने तीन बंदों को कश्मीर में मार दिया 2011। 2011 मैं तो था ही नहीं, मैं तो 1999 में। तो लोग आपके बारे में कुछ भी लिख देते हैं, राइट। ये सोशल मीडिया कभी कुछ, मैं और विकीपीडिया पेज के बारे में नहीं बोल रहा कि विकीपीडिया पेज के बारे में, मेरे बारे में ऐसा मेरे विकीपीडिया पेज पे लिखा था कि तीन बंदे मार दिए, लेकिन सोशल मीडिया पर लोग घुमा देते हैं कि तीन बंदे मार दिए, ये कर दिया, वो कर दिया। तो भाई आप इन चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर सकते। विकीपीडिया एजेंडा ड्रिवन एक प्लेटफॉर्म है, आपको जेन्युइन इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप जेन्युइन सोर्सेज पे जाइए। और मैं आपको एक और बात बता दूं, जो स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय नहीं वो इसलिए हुआ क्योंकि स्पाइस 2000 मिसाइल इस्तेमाल करी थी। स्पाइस 2000 मिसाइल जो है वो अंदर जाके they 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 are different, यानी कि they increase the room temperature from let us say कि कमरे का टेम्परेचर 15 डिग्री है, वो स्पाइस का, स्पाइस 2000 का बॉम्ब अंदर एक्सप्लोड होता है, मिसाइल एक्सप्लोड होती है और रूम का टेम्परेचर फ्यू थाउजेंड डिग्रीज बढ़ जाता है। Nothing happens to the structure. This is Israeli technology which we used. तो आप इन चक्करों में मत आइए विकीपीडिया शिकीपीडिया के। Wikipedia is the last place, कभी भी रिसर्च करो विकीपीडिया पे कभी मत जाओ, it's very dangerous and 90% it will give you fake information. अब आता हूं, दूसरा सवाल है जी निशांत जी का। जैन सर, जैन निशांत जी, ये कहते हैं कि हमें तालिबान के साथ अपने रिश्ते बढ़ाने चाहिए कि कम करने चाहिए, इसके फायदे नुकसान क्या है। मुझे तो ऐसा लगता है कि तालिबान के साथ रिश्ते हमें बढ़ाने चाहिए। कारण यह है कि आप अगर आंख बंद कर लेंगे, क्योंकि अफगानिस्तान में डेमोक्रेसी नहीं है या वुमेन राइट्स नहीं है, अफगान सोसाइटी में कभी भी वुमेन राइट्स नहीं रही, ठीक है, चाहे काबुल में अमेरिकन रहे या काबुल में राजा रहा उनका, चाहे काबुल में करजाई रहा, कोई भी रहा, उनकी सोसाइटी वैसी है, आप कुछ नहीं कर सकते। जो आ, हम लोग कहते हैं ना कि तालिबान ने ये कर दिया, तालिबान ने वो कर दिया, तो आपको क्या लगता है जब तालिबान नहीं था, तालिबान नहीं था तो वहां की लड़कियां फिर क्या कर रही थी? ठीक है, काबुल में जिसको प्रोटेक्शन मिल गया, लड़कियां कॉलेज चली गई, स्कूल कॉलेज जाती थी, लेकिन वहां पे अफगान सोसाइटी खासतौर से गांव वाँव के एरिया में वहां पे अभी भी काफी चैलेंजेस हैं। जहां तक तालिबान की बात है, you have to engage with the Taliban, you have to engage with whoever is in power, वरना आप रूठ जाइए, बोलिए हम नहीं बात करते तो मत बात करिए फिर। लेकिन आप बात नहीं करेंगे तो आपको क्या लगता है चाइना भी ऐसा ही सोच रहा है? क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान भी ऐसा सोच रहा है? ये दुनिया ऐसा सोच, दुनिया कहती है भाई अपना फायदा देखो, हमारा फायदा यह है कि हमें तालिबान से एंगेज करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, और जितना कर रहे हैं ना उसकी 10 गुना और स्पीड पे करना चाहिए engage. It's Burman, good evening sir. Good evening Burman साहब। ये कहते हैं कि पॉसिबल है division of Pakistan into four in future, है पाकिस्तानी खुद ही कर देंगे। इसमें मैं बता रहा हूं भारत को कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये लोग खुद एक दूसरे के गिरेबान पे हाथ डालते रहते हैं, ये एक दूसरे से नफरत करते हैं। इनको जिन्ना ने एक पिटारे में बंद कर दिया, उस पिटारे का नाम था पाकिस्तान। इस पिटारे के अंदर एक दूसरे की गर्दनें ये लोग रेतते रहते हैं। पाकिस्तान के टुकड़े पक्का 110% होंगे। It's not कि होंगे कि नहीं होंगे, the question is कब होंगे। किरण काटकर, जय हिंद मेजर साहब, जय हिंद किरण जी। भारत के इंटरनेशनल डिप्लोमेसी सक्सेसफुल होने के लिए रीजंस जिसमें पाकिस्तान में कुछ करवाना है सऊदी अरेबिया से बात की जाती है, अमेरिका से कुछ करवाना है तो इसराइल से बात की जाती है, चाइना से कुछ करवाना है तो रशिया से बात की जाती है। हाँ, ये तो होता ही है, इंटरमीडिएटरीज होते हैं, ठीक है। पाकिस्तान से बात अगर कुछ, देखिए बात यह ना कि पाकिस्तान से तो क्या ही बात किसी को करनी है यार, दे यूजलेस, उनके पास तो कोई है नहीं देने के लिए, मांगते रहते हैं वो सबसे, ठीक है। तो ऐसा तो नहीं, पर yes you are right, Israel से अगर कुछ करना है तो अमेरिका से कहलवा दो, चाइना से Russia, Russia that is that is the Russia is the balancing factor I think to a very large extent. Diplomatically बात कर रहा हूं मैं, मिलिटरीली बात नहीं कर रहा। Diplomatically yes, Russia does play that role, I feel Russia plays that role. तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। वीडियो कैसा लगा आपको? अगर पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। खासतौर से वो भाई जो हमारा वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, ऐसा मत करिए, ये गलत है। और जैसा कि नसीरुद्दीन शाह ने उस फिल्म में बोला था ना, कौन सी फिल्म थी वो, सरफरोश, ये गुनाह अजीम है, तो गुनाह अजीम मत करिए, टक से बटन दबाइए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
तो जी दोस्तों वीडियो भी ख़त्म। भाई अगर पाकिस्तान, मेरे साथ की बातें हैं, अगर पाकिस्तान की बात हो ना तो इंडिया को इतना मसला नहीं है पाकिस्तान को हैंडल करना। और अक्सर उनके जो अ, अपना है वेपन्स, इंडियंस वेपन्स, वो पाकिस्तान के लिए नहीं है। अगर आपको थोड़ी हैं पाकिस्तान के लिए भी हैं, लेकिन इतने ज़्यादा नहीं है जितने ज़्यादा उनके वेपन चाइना के लिए हैं।
यार इतनी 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 भी बड़ी बात ना किया करो कि पाकिस्तान को इंडिया समझती कुछ नहीं। अगर इस तरह भी हलवा होता ना पाकिस्तान, आज चाइना कब का खा गया होता है, सॉरी इंडिया खा गया होता है।
हम्म। चाइना? अच्छा,
पाकिस्तान को आप ऐसे समझ रहे जैसे म- कोई मक्खी है। पाकिस्तान एक आर्मी है दुनिया की टेन, हाँ पाकिस्तान की,
आर्मी है पाकिस्तान आर्मी, हाँ ये तो सच है, पाकिस्तान आर्मी है, पाकिस्तान एक आर्मी है, ये बात सच है।
चल ये भी सच ही है।
पाकिस्तान की आर्मी कह रहा हूँ मैं।
पाकिस्तान में और कुछ है ही नहीं, पाकिस्तान में है ही आर्मी,
चले भाई ये ये
ऐसे ऐसे
ये भी सच है।
सच ही है।
ऐसे किसी दुनिया में, दुनिया में अमेरिका की भी जरूरत और इतनी जरूरत नहीं अमेरिका की भी पाकिस्तान के साथ लड़ाई कर ले सही सीधा आके, तू तो इंडिया की बात करता है,
ये बात मानो, ये बात मानो,
इसमें बचा क्या जो जिसमें लड़ाई करनी उसने?
ठीक है। तू कह रहा है कि इंडिया के वो समझते ही कुछ नहीं पाकिस्तान आर्मी को, इतना हलवा भी पाकिस्तान आर्मी नहीं है कि जिसको चाहे जो चाहे उसको खा जाए।
यार आप नहीं यार, आप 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 अपने मुल्क की आर्मी को कंपेयर कर रहे हैं अमेरिका के साथ,
वाह
मैं कह रहा हूँ समझ नहीं रहे, समझ नहीं रहे बात को, पहले समझे।
सुपर पावर के साथ।
समझ लिया।
इसने कहा है कि इंडिया जो दिफा बना रहा है, जो कुछ अपने दिफा पे लगा रहा है, खर्चा कर रहा है, जो कुछ बना रहा है चाइना के लिए, पाकिस्तान को उसके सामने कुछ भी नहीं।
समझ लिया कि डायरेक्ट बोल रहे हैं कि अमेरिका नहीं लड़ रहा।
इसका मतलब है इंडिया के सामने पाकिस्तान आर्मी कुछ भी नहीं।
हम्म।
यार एक एक सेकंड, एक सेकंड
ये ना तो एक मिनट बात क्लियर करने तो समझ नहीं आती आगे।
मतलब ये है कि ये लफ्ज गलत है इंसान।
चलें।
पाकिस्तान आर्मी को ना समझो इतना कमजोर, दुश्मन दुश्मन होता है, उसे कमजोर समझना ही सबसे बड़ी गलती है।
हम्म। हम्म।
अच्छा एक सेकंड, मैं बोलूं अब?
ये आप न समझो कि इंडिया जब चाहे पाकिस्तान को लिताड़ देगा, ये कभी भी नहीं हो सकता, कयामत का दिन जिक्र भी नहीं हो सकता कि इंडिया आए आर्मी और पाकिस्तान आर्मी पूरे मुल्क को कब्जा ले।
नहीं मैं बोलूं अब? नहीं नहीं मैं बोलूं अब यार क्या?
अगर इतनी ही ताकत है ना इंडिया की आर्मी में है तो तकरीबन वो अपने लिहाज से जितनी मर्जी बोलते रहे, ठीक है। पाकिस्तान को ब्लेम करते नहीं है कि हम इससे आजाद कश्मीर ले लें, गिलगित ले लें, वो ले लेंगे। यार इतना ही कुछ होता तो आज ले न लेते, ऐसा कुछ भी नहीं है।
मैं तो भाई बता दूं, मेरी बात सुने, मेजर साहब जो बातें कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं।
बेशक इंडिया हमसे स्ट्रोंग है, मानते हैं इंडिया हमसे स्ट्रोंग है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं
नहीं कोई
यार एक ही बात दस मरतबा कह चुके हो
कि पाकिस्तान को कब्जा लेगा।
यार मेजर साहब ने बातें बिल्कुल सही की हैं।
Yaqoob Bhai, एक ही बात दस मरतबा कह चुके
वो कहते हैं कि पाकिस्तान ने लड़ना किस बेस पे है, पैसा हो तो फिर ही लड़ा जाता है ना। पाकिस्तान के पास है क्या? खुद मांग पीट कर जो है ना हम जो अपना टाइम पास कर रहे हैं।
अच्छा सारा पैसा किसके पास है तेरे मुल्क का?
हमारा
हाँ किसके पास है? मांगा तांगा जो भी कब्जा वो किसके पास है?
वो तो थोड़ा बहुत बैंक बैंकों बैंक में पड़ा हुआ है, बैंकों में पड़ा है।
और यार छोड़, थोड़ा बड़ा बैंक में नहीं पड़ा, टोटल पैसा किसके पास है?
मुझे पता आर्मी आप मुल्क को लड़वाना चाहते हैं।
मैंने तुझे पहले भी आज तो तीन दिन पहले तुझे मैंने ये लफ्ज बोला था, पहले रिसर्च कर पाकिस्तान आर्मी के ऊपर क्या कुछ बना रहा है, क्या कर रहे हैं, ये पहले बात सोच, फिर तुझे पता चलेगा।
एक मिनट, एक मिनट, तो मुझे पता है क्या कर रहे हैं।
ऐसे ही आर्मी नहीं बैठी हुई पाकिस्तान में। बेशक हम खिलाफ है, हम बाजवा जैसे बंदों के खिलाफ है, नौजवानों के खिलाफ नहीं है जो सरहद पे हमारी वजह से खड़े हुए हैं।
वो असलम भाई क्या कहना चाहते थे?
तो उन्होंने करना उनका काम ही है।
असलम भाई कुछ कहना चाहते थे।
जी मैं तो यही कहना चाहता था कि जब लड़ाई होती है तो भाई जो टैंक है ना वो तेल पे चलते हैं, गाड़ियां तेल पे चलती हैं, हेलीकॉप्टर्स तेल पे चलते हैं, उनके लिए को ह्यूज पैसा चाहिए जो बहुत
और
भाई तेल भी है, पैसा भी है, सब कुछ है, सब कुछ है,
मिकदार, बहुत बड़ी मिकदार में पैसा, पैसों की, तो फिर बिल तो हमारा मुल्क फिर, फिर हल, ये बिल, बिलक क्यों रहा है, ये हमें बता दो थोड़ा सा।
कोई बिलख नहीं रहा, कोई कुछ भी नहीं, वो तो वजह अवाम को कोई मसला नहीं।
एक एक बिलियन के लिए, सिर्फ एक एक बिलियन के लिए आईएमएफ के आगे लेट जाता है ऐसे।
ओ भाई वो बिलियन हमें नहीं चाहिए, हमें और तुम्हें बिलियन से कोई लेना देना नहीं। वो पैसा जिनको चाहिए वो ही रो रहे हैं, जिनको बाहर अपने कारोबार के लिए पैसा चाहिए वो ही रो रहे हैं अपने पैसे, एक बिलियन या दो बिलियन दस बिलियन, वो उनको ही चाहिए।
अच्छा एक अच्छा मेजर साहब ने बात की कि पाकिस्तान के टुकड़े होंगे हंड्रेड एंड टेन परसेंट, ये बात सच है।
और यार ये बातें कहने को तो अच्छी लगती है, लेकिन हकीकत इसमें
नहीं तो ये जो
यार
कुछ भी सदाकत
आवाजें मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से
जो मौजूदा
नहीं।
उठ रही हैं,
ये तो मेजर साहब जब से पाए इस चैनल के ऊपर आके बैठे हुए हैं ना, Major Gaurav Arya जब से बैठे हैं, ये उस दिन से ही कह रहे, पता नहीं पांच साल हो गए, दस साल हो गए, एक साल हो गए, जितना भी चार साल ही हो गया।
यार ये
एक, एक मिनट, सांस सांस सांस
नहीं किसी हद तक आवाजें भी उठ
भाई मैं
सुन,
रही है।
सांस लूं अभी।
कोई एक दिन मुझे बता दो जिस दिन ये किसी ने ना कहा हो कि ये टुकड़े हो, नहीं होंगे, नहीं होंगे, हर वक्त ही कहते रहते टुकड़े हो जाएंगे, ये नहीं हो जाएगा, ये इस तरह हो जाएगा। कहने को आसान है, करना बहुत मुश्किल होता है।
क्या आपके घर में या आपके गांव में कभी
नहीं, सूरत हाल तो वो बनी हुई नहीं
और
लड़ते
Yaqoob Bhai, एक बात
यार
नहीं हुआ
बता
बुरे वक्त नहीं आते, एक इंसान के
जाता?
नहीं, सूरत हाल वो नहीं बनी हुई।
ऊपर भी, एक फैमिली के ऊपर भी बुरा वक्त आ जाता है।
बलोचिस्तान को देख लो यार, उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान है उसको देख लो।
क्या है गिलगित को, है क्या गिलगित को?
ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं आए रोज, वो प्रोटेस्ट हो रहे हैं भाई,
क्या इंडिया में प्रोटेस्ट नहीं होते? क्या
कहाँ पर होता है?
उस हिसाब से नहीं पहले होते थे जिस हिसाब में आज हुए।
उधर गुर्बत की गुर्बत नहीं है? क्या इंडिया में बेरोजगारी नहीं है? क्या इंडिया को वो अंदर कभी भी कोई जलसा जुलूस नहीं,
हाँ है।
बीएलए, बीएलए आपको ठोक रही है, नहीं नहीं बीएलए आपको ठोक रही, टीटीपी आपको ठोक रही है।
इंडिया के ऊपर कभी कोई महंगाई के ऊपर आवाज नहीं उठी? ये सब कुछ चलता रहता है भाई, कंट्रियों में कभी नीच ऊंच होती रहती है, ये कोई नई बात नहीं है।
नहीं, किसी मुल्क में ऐसे नहीं हुआ।
पाकिस्तान में, इंडिया में गुर्बत।
बुरे हालात हैं, मानते हमें, अरे बुरे हालात हमारे अपनों ने किए हुए हैं,
नहीं, छिहत्तर सालों से बुरे बुरे हालात चल रहे पाकिस्तान में।
तो हमारे अपनों ने किए हुए हैं, किसी ने नहीं किए।
पाकिस्तान में काबिलियत, मतलब कि आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान टुकड़े नहीं हुए, पहले नहीं हुए, पहले नहीं हुए,
ये इंडिया ने हमारे हालात बुरे नहीं किए, नहीं होंगे। वो भाई जो होना था सो हो गया,
अच्छा,
फिर बलूचिस्तान हो गए, फिर अब फिर पता क्या कहेंगे पाकिस्तानी,
अब नहीं होगा। जिस दिन बलोचिस्तान की बात तो करता है ना, ये तो ख्वाब है हिंदुस्तान का ना, बलोचिस्तान को अलहदा करना, क्योंकि इंडिया उसमें मुलव्वस है। जैसे पाकिस्तानी, वो यार मुंह तो बंद कर, मेरी तो पहले सुन ले, सबूत किधर है तू मुझे दिखा, किधर है सबूत जो हर वक्त इंडियन कहते हैं कि आईएसआई मुलव्वस है खालिस्तान बनाने में, किधर है सबूत?
सबूत किधर है? अच्छा जी, जी
दे मुझे सबूत, है तेरे पास सबूत?
हाँ, अगर दे दो तो पार्टी पड़ेगी कुछ ऐसी।
दे मुझे, बता। ऐसा सबूत किसी के पास भी नहीं है, सिर्फ कहने को बातें हैं।
अच्छा
इसी तरह इंडियन हमारे ऊपर ब्लेम लगाते हैं, हम इंडियन पे लगाते रहते हैं, ये कहने को बातें हैं, ठीक है।
चलें, पाकिस्तान, पाकिस्तानी कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर लोगों के अंदर टैलेंट बहुत है, इंडिया से ज़्यादा टैलेंट है, लेकिन हमें किसी वजह से हमारे साथ गेम हो जाती है और वो हमारा टैलेंट ज़ाया हो जाता है और हम
कोई गेम नहीं होती, सिर्फ पढ़े लिखे, तेरी क्या कदर है, तेरी औकात क्या है, तू पढ़ा लिखा क्या कर लिया तूने, घंटा उखाड़ लिया, बस यही बात है।
कुछ नहीं
कोई कोई एक बंदा भी नहीं आया सिवाय एक लीडर इमरान खान के, जिसको पता हो, पढ़े लिखा हो, जो बात करने के काबिल हो, जिसके पास कोई मंशूर हो, कोई सोच हो, कोई नजरिया हो, जो खुद अनपढ़ बंदे, ना जरदारी पढ़ा, ना नवाज शरीफ पढ़ा, ना फजलू पढ़ा, कौन कंट्री को लीड करे?
यार, आप पर्सनली हिट ना करें Yaqoob Bhai, नहीं आप पर्सनली हिट तो ना करें यार, मेरी बात मत,
आर्मी लीड कर रही है, वो पढ़े लिखे, लेकिन वो अपने लिए सोच रहे हैं,
नहीं, आपने इस मुल्क में पैदा होकर कौन सा घंटा उखाड़ लिया है, आप ये बता दें।
बात कर रहे हैं। तो वही तो मैं कह रहा हूं, नौजवानों की इज्जत ही नहीं।
कौन सा?
मेरा मकसद ये था क्या इंडिया के लोगों से ज़्यादा पाकिस्तान के लोगों में टैलेंट ज़्यादा है, मेरा ये सवाल है।
मेरी, मैं इस मौजू के ऊपर बात ही नहीं कर रहा।
क्यों
<laughs>
जब वो एक भाई कंट्री है ही बहुत आगे हमसे,
नहीं टैलेंट की बात की जाए,
हर लिहाज से वो आगे है, फिर तू कंपैरिजन क्यों कर रहा है?
टैलेंट ज़्यादा इंडिया में है पाकिस्तान में, मैं ये पूछना चाहता हूँ।
ये फर्क है। इधर पाकिस्तान में कई ऐसे नौजवान लड़कियां लड़के जिनके अंदर बहुत टैलेंट है, तो हिंदुस्तान है उनके अंदर भी काफी ऐसी बहुत ज्यादा अवाम है जिनके अंदर टैलेंट नहीं है।
वो किधर है? कोई पाकिस्तानी सीईओ, किसी कंपनी का पाकिस्तानी सीईओ।
कई ऐसे हैं, कई सीईओ बेचारे बड़े, उनकी कदर ही नहीं है, इंडिया में कदर की जाती है। ये फर्क है। उधर पढ़े लिखे की इज्जत होती, इधर है नहीं किसी की।
चले जी खैर, बातें मेरे साहब की कुछ कड़वी कुछ मीठी हमने सुनी। तो ये आने वाला वक्त बताएगा कि पाकिस्तान कितने टुकड़े होता है कि नहीं होता,
कोई भी टुकड़े नहीं, जो हमें कह रहे हो उनके हो सकते, हमारे नहीं होंगे। आप वो अपने घर में देखिए, अपने घर में, हमें नहीं ये कह कि इनके टुकड़े होंगे।
ये वक्त साबित करेगा। मिलता नहीं वीडियो,
आप अपनी सोचे, हम अपनी सोचने वाले हैं।
<coughs> मिलते नहीं वीडियो में नाटक साथ, अब तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।